कपाल भाती करने के तरीके और फायदों को जानने से पहले ये जान लीजे कि कपाल भाती किसी तरीके का प्रानयाम नहीं है जी हाँ, ये एक क्लेंजिंग टेकनीक है जिसे यूग के अनुसार शटकर में शामिल किया जाता है अब आप कहेंगे कि आपने तो यही सुना है तो मैं आपको बताऊंगी क्या है सही वो भी डीकनी प्रानयाम अर पीठी देख रहे हैं और आज इस्टीडियो में आपको बता रहे हैं कपाल भाती करने का सही तरीका कपाल का अर्थ है माथा और भाती का अर्थ है चमकना इस प्रानयाम को करने से माथे पर तेज आता है आपको ये भी पता दू कि इस प्रानयाम को करने से शरीर से लगभग 60% यानी 70 प्रतीश टॉक्सिन्स बाहर निकल जाते हैं ये प्रानयाम आपकी बॉड़ी को नई एनेजी तो देता ही है साथे साथ आपकी इम्म्यून सिस्टम को भी बूस्ट करता है कपाल भाती करने के लिए सबसे बहले किसी कामपर्टीबल पोजिशन में बैठ जाएए आप सुखासन में बैठ सकते हैं पदमासन लगा सकते हैं या फिर बजरासन में भी बैठ सकते हैं इसके बाद आपको अपने हातों से चित्तमुद्रा बनानी है इस तरीके से इसे अपने दुनों घुटनों पे रख दीजे और उसके बाद हम शुरू करेंगे रपाल भातिया इन्हेल करें और इसके बाद जटके से सांस छोड़ते वे पेट को अंदर की और खीचें ऐसा लगातार करते रहें अपना ध्यान इन्हेल पर नहीं बलकि एक्जील पर रखें अगर आपको हर्निया, अलसर, हाइपर टेंशन या फिर हार्ट से जुड़ी हुई कोई प्रॉब्लम है तो इसे करने से पहले एक बार अपनी डॉप्टर की सला ज़रूर लें कपाल भाती, लिवर, पैंक्रियास, किड्नी, इंटेस्टाइन और लंग्स के लिए बहुत ही अच्छी एक्साइज है कपाल भाती आपको बहुत सारे फायदे देता है इसे करने से आपका माइंड बेटर वर्क करता है ग्यास और एसेटिटी की प्रॉब्लम नहीं होती, कॉंस्टिपेशन के समस्या दूर होती है, नीन भी अच्छी आती है इस आसन को करने से हीमोग्लोबिन बढ़ता है, इसके अलावा ये आपके मेटाबॉलिजम को सुधारता है और वजन घटाने में भी मदद करता है जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि प्रानयाम या फिर योगा में किसी भी क्रिया को करते समय आपको गिंते पर नहीं सांसों पर ध्यान लगाना चाहिए इसी तरीके से प्रानयाम को आप एक बार में 35 से लेकर 100 बार ट्राइ कर सकते हैं अगर आप बिगेनर हैं तो 35 से स्टार्ट कीजिए और उसके बाद उसे धीरे-धीरे करके हर दिन के साथ बढ़ाते रहिए और एक बार में 100 तक ले जाएए कपाल भाती करते समय अपनी बीधिंग स्पीड को घटाएं या बढ़ाएं नहीं अगर आप धीरे करेंगे तो भी आपको उतने ही फायदे मिलेंगे अगर आप तेस्ट करेंगे तो भी आपको उतने ही फायदे मिलेंगे एक speed से शुरू कीजिए और उसे end तक continue कीजिए आप एक बार में 3-5 बार कपाल भाती को कर सकते हैं कपाल भाती करते समय आपको सिर्फ पेट के movement पर ध्यान देना है कुछ लोग अपने कंधों का भी movement करते हैं जो की गलत है आपको कंधे का movement नहीं करना है body के किसी और part का movement नहीं करना है सिर्फ पेट के movement पर ध्यान लगाना है जब आप exhale करेंगे तो आपका पेट ज़्यादा से ज़्यादा अंदर की ओर जाएगा और जब आप inhale करेंगे तब वो relax रहेगा इसे कुछ लोग उल्टा भी करते हैं जैसे कि जब वो inhale करते हैं तब उनका पेट अंदर की तरफ जाता है और जब exhale करते हैं तब बाहर की तरफ इसका logic समझे जब आप exhale करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा सांस बाहर की ओर जानी चाहिए यानि आपकी body से carbon dioxide बाहर निकलनी चाहिए और उसके बाद जब आप inhale करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा सांस अंदर जानी चाहिए तो जब आप inhale करेंगे तब आपका पेट फूलना चाहिए या normal रहना चाहिए जब आप एक्जेल करते हैं तब आपका पेट जादा से जादा अंदर की तरफ जाना चाहिए कुछ लोग इसे करते समय कंधू का मूवमेंट भी करते हैं इस तरीके से यह गलत है, आपको कंधो का movement नहीं करना है, आपको सिर्फ पेट के movement पर ध्यान लगाना है जब आप इसे करेंगे तो पाएंगे कि पेट के जितने भी organs है, उन सभी को आप move कर रहे होंगे यह सभी के लिए बहुत ही अच्छी exercise है, जिन लोगों को अस्तमा की problem है या फिर उनको साइनस साइटिका की problem है उनके लिए भी यह प्रानयाम बहुत ही फायदे मन्द है जैसे कि मैं आपको बता रहे थी कि कपाल भाती प्रानयाम का कोई टाइप नहीं बलकि शटकर्म में शामिल किया जाता है शटकर्म वे योगे क्रियाएं हैं जिनने daily routine में अगर आप शामिल करते हैं तो इससे आपकी body की cleansing होती है आपकी body से toxins बाहर निकलते हैं और क्यूंकि ये सांस के साथ किया जाता है इसलिए से प्रानयाम में शामिल किया जाता है कपाल भाती करने के बाद आप थोड़ी देर के लिए clapping करेंगे तो आपको इसके ज्यादा फायदे मिलेंगे तो अपने हातों को इस तरीके से फैलाएं और उसके बाद clap करेंगे लाइग 1, 2, 3 and stretch 1, 2, 3 and stretch 1, 2, 3 and stretch इससे दस बार करने के बाद अपनी clapping की speed को बढ़ा लीजिए like this पूरी बादी में वाइब्रेशन फिल करेंगे इसी करने के बाद जब आप अपने हाथों को इस तरीके से खुटनों पर रखेंगे तो पूरी बॉड़ी में वाइब्रेशन्स फिल करेंगे ये वाइब्रेशन्स आपकी बॉड़ी से टॉक्सिन्स को बाहा निकालने में और आपके माइंड को रिलाक्स करने में मदद करते हैं कपाल भाती करने के बाद कुछ देर सुखासन में बैठ कर अपनी बॉड़ी को अब्सर्व करें Slow your thoughts and try to focus on your breath गहरी लंबी सांसे लें और गहरी लंबी सांसे छोड़ें अपने में दोड़ें